हाय फ्रेंड्स, आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं डॉक्टर सुबोध चंद्र सिंह को GSMP clinic and news channel के अंतर्गत लेप्रोसी यानी जिसे आप कुष्ठ रोग, सुनबहरी, हैनसेन डिजीज, कोढ़ आदि के नामों से जानते हैं। आज के खास वीडियो में हम आँख यानी आपके जो आँख है ये कुष्ठ रोग के कारण आपका आँख जो है किस प्रकार प्रभावित होता है, आप देख लीजिए। आँख जो है इसमें आप एमडीटी का दवा ले रहे हैं। मान लीजिए कि आपका चमड़ा सुन है तो आपने कहीं सलाह लिया कि चमड़ा सुन है, मोटा हो रहा है, फफोला आ रहा है, हाथ पाँव का उंगली टेढ़ा हो रहा है, तो आप इसके सलाह के लिए जब जाएंगे तो कोई सलाह देगा तो ये तो शुरू में सुनबहरी कहता है, लेकिन सुनबहरी नाम का कोई बीमारी नहीं होता है, लेकिन वास्तव में इसे कुष्ठ रोग कहा जाता है, हैनसेन डिजीज कहा जाता है, कोढ़ रोग के नाम से जाना जाता है। तो हो गया है तो आपको एमडीटी दवा लेने की सलाह दे दी जाती है सरकारी अस्पताल के द्वारा। तो एमडीटी का दवा आप लेते हैं तो बहुत सारे मरीज का यह कंप्लेन रहता है कि उनका जो आँख का रोशनी है, जो आँख का रोशनी है धीरे धीरे कम होने लगता है। कई लोगों को तो देखना भी दिखना भी बंद हो जाता है ये दवा का साइड इफेक्ट के कारण। लेकिन ऐसे भी है यदि साइड इफेक्ट नहीं किया है तो आपकी बीमारी के कारण भी आपका ये आँख का रोशनी जो है धीरे धीरे कम हो सकता है। आँख का जो पलक है, पलक है, इसको जो आपको पलक है, ये जो पलक है आपका या तो गिरेगा नहीं, या तो गिरेगा नहीं या उठेगा नहीं, या तो गिरेगा नहीं या तो उठेगा नहीं। चेहरा को तो टेढ़ा कर ही देता है, नाक को भी टेढ़ा कर देता है बीमारी, और हाथ पाँव के उंगली को टेढ़ा कर सकता है और पतला कर सकता है। हाथ पाँव का उंगली क्या होगा, पतला पड़ने लगेगा। नाखून जो है, नाखून जो है खराब होने लगेगा, चमड़ा आपका मोटा होने लगेगा, दही के छाली के तरह, भैंस के चमड़े के तरह, हाथी के चमड़े के तरह मोटा काला और गोल गोल धब्बे धब्बे पूरे शरीर पर निकलेंगे और कलर बदलना शुरू हो जाता है। यदि आपका आँख का रोशनी कम होने लगा है तो दवा आपको तत्काल बंद कर देनी चाहिए। और यदि आँख का रोशनी यदि कम हो रहा है लेप्रोसी के कारण तो आपको पपीते का करिया पपाया, पपाया जिसे कहा जाता है, उसको आपको सेवन करनी चाहिए, इससे फ़ायदा मिलता है। और होम्योपैथी का भी लक्षण के अनुसार दवा देने से आपको जो आँख का घट गया रोशनी रहता है वो धीरे धीरे वापस आने लगता है।
तो आँख का केयर आपको अच्छी तरह से करनी चाहिए। इस चेहरे वाले भाग में जाने पर इस चेहरा जो होता है, यहाँ चमड़ा जो है उठा उठा बिल्कुल आने लगेगा। मोटा स्किन जो और भी कई भी आपका चमड़े का बीमारी होता है, दिनाय है दिनाय है, उसमें खुजली करेगा खुजली करेगा। लेकिन सबसे बड़ी खास बात है कि लेप्रोसी कुष्ठ रोग में आपका जो चमड़ा है, स्किन कहीं पर भी देख सकते हैं, शरीर के किसी हिस्से में यदि आपको कुष्ठ रोग हो जाए, सुनबहरी हो जाए, कुष्ठ रोग सुनबहरी हो जाए, तो चमड़ा वहाँ का बिल्कुल सुन हो जाता है। आप देख सकते हैं इसमें जहाँ का चमड़ा मोटा हो गया है, वहाँ पर आप कलम हलाइए, चिट्टी काटिए, पिन हलाइए, बिल्कुल मालूम नहीं चलेगा। चेहरे पर यदि आपको लेप्रोसी हो गया है, वहाँ पर आप कलम हलाएंगे, चिट्टी काटेंगे तो समझ में नहीं आएगा। आप छोटे अस्पताल में जाइए या बड़े अस्पताल में, आप अमेरिका चले जाइए तो आपका क्या होगा, सुन, चमड़ा का सुन होने के आधार पर ही आपका ये तय होता है कि आपको कुष्ठ रोग है कि नहीं है। कई लोग जांच करवाते हैं तो उसमें आप स्किन स्मीयर टेस्ट और एलिसा फॉर लेप्रोसी का जांच करवा सकते हैं। माइकोबैक्टीरियम लेप्री नाम के जीवाणु से होता है और हैंसन साहब ये जो खोज किए थे इस जीवाणु बैक्टीरिया का, इसलिए इसका नाम हैनसेन डिजीज कहा जाता है। हैनसेन साहब के नाम पर ही वो इसका नाम पड़ा है। तो यदि कुष्ठ रोग यदि आपको है, नाखून से भी आप पहचान सकते हैं और आँख के, आँख का भी जो पलक है ये गिरे नहीं, गिरे नहीं, ये गिरेगा नहीं या तो उठेगा नहीं, इसके आधार पर या रोशनी आपको कम होने लगे, मेमोरी घटने लगे, स्मरण शक्ति, इसके भी चर्चा हम कई वीडियो में कर चुके हैं, और यौन क्षमता भी धीरे धीरे कम होने लगता है, चेहरा और शरीर का रंग धीरे धीरे बूढ़े जैसा होने लगता है। क्या होने लगता है? बूढ़े जैसा चेहरा आपका होने लगेगा कम उम्र में ही। तो आप समझ सकते हैं कि आपको लेप्रोसी का बीमारी हो रहा है।
पैर से चप्पल निकल जाए और या कलम छूट जाए, कलम भी आप पकड़ नहीं पाए, होल्ड नहीं कर पाए, खास करके जब विद्यार्थी हैं तो उनको इसका असर समझ में आता है, ये इसका लक्षण रहता है। और जहाँ पर आपका ये आपको ये लेप्रोसी हुआ है, कुष्ठ रोग हुआ है, वहाँ का चमड़ा मोटा होगा, सुन होगा, कलर बदला रहेगा, वहाँ का केश झड़ जाएगा, पसीना निकलना बंद हो जाता है, यौन क्षमता बिल्कुल ही कम हो जाता है। कई लोगों का क्वेश्चन रहता है लेप्रोसी के मरीज का कि पहले जैसा होंगे कि नहीं, बिल्कुल पहले जैसा हो जाएंगे, लेकिन कितना हम वीडियो लगभग आपको चौथा साल हो गया, चार साल से आपके यूट्यूब चैनल पर हम आ रहे हैं। आपके मान सम्मान के कारण, रेस्पेक्ट के कारण, और हम कोई भी जानकारी आपको देते हैं तो सटीक जानकारी देते हैं, ईमानदारी पूर्वक देते हैं, पूरे प्रमाण के साथ देते हैं। यदि आपको कुष्ठ रोग हो गया है और तरह तरह के उलझन में पड़ चुके हैं, करे तो क्या करे, जाए तो कहाँ जाए, कौन सी दवा ले, एमडीटी का सलाह लोग दिया कि एक साल का कोर्स कर लेगा तो ठीक हो जाएगा, एक साल के आपने कोर्स भी कर लिया, उसके बाद भी बीमारी ज्यों का त्यों बना हुआ है। एक साल से ज़्यादा एमडीटी की दवा नहीं लेनी चाहिए, चूँकि एक साल का कोर्स है तो वो ज़्यादा लेने से आपको काफ़ी नुकसान कर सकता है, बाद में सूजन ला सकता है, शरीर में काफ़ी दर्द हो सकता है। लेप्रोसी कुष्ठ रोग के कारण आपका दर्द हो जाएगा, हाथ पाँव के उंगली में कहीं भी घाव हो जाएगा तो जल्दी ठीक होने का नाम नहीं लेता है और फोड़े फोड़े भी आने लगते हैं। फोड़ा निकलने लगे, हाथ पाँव के उंगली में यदि घाव हो जाए तो आपको सावधान हो जानी चाहिए, अन्य घाव से इसकी तुलना नहीं की जानी चाहिए। हमने पहले ही कहा कि घाव आपको कई तरह का होता है। क्लोज वुंड, क्लोज वुंड जिनका मुंह बंद रहता है, ओपन वुंड जिनका मुंह खुला रहता है, पंचर्ड वुंड, लैसिरेटेड वुंड जो चिथरा भोथार कोई हथियार से यदि लग गया है चोट तो उसको आपको लैसिरेटेड कहा जाता है। पंचर्ड वुंड जो आप कोई भी बंदूक से किसी को गोली मार दिया जाए तो उसको क्या कहा जाता है, पंचर्ड वुंड कहा जाता है। तो इन इन सभी वुंड के अतिरिक्त में एक लेप्रोसी के वुंड का भी अध्ययन शुरू में ही ये मेडिकल कॉलेज में डाल देनी चाहिए, ताकि विद्यार्थी जब डॉक्टर बने तो उनको इस बीमारी को पकड़ने में आसान हो। और पूरे शरीर का जो चमड़ा है, स्किन है, लगता है कि सुखाड़ जैसे पड़ गया, खेत जैसे फट गए रहते, उसे आपका त्वचा धीरे धीरे फट जाता है। इसमें आपको सभी लोगों को हाइड्रोकोटाइल एशियाटिका, हाइड्रोकोटाइल हाइड्रोकोटाइल एसिटी का थर्टी चार बूंद दिन में तीन बार कुछ दिनों तक लेनी चाहिए। इससे थोड़ा कंट्रोल हो जाता है, बीमारी विस्फोट नहीं करेगा। यदि आपके पास जानते हैं कि दवाई कितनी महंगी हो चुकी है, तत्काल अभी इलाज नहीं कराना चाहते हैं तो इसको ले करके आप रोकथाम कर सकते हैं। इसका साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है, बिल्कुल डरने की ज़रूरत नहीं है, बहुत ही अच्छा काम करता है। तो लेप्रोसी के मरीज को यदि चेहरे पर किसी भाग में आ जाए, सुनप्पन आ जाए, तो थोड़ा सा चेहरा को भद्दा कर सकता है और जब ज़्यादा आने लगेगा तो आपको चिंता बढ़ जाएगा। इसलिए सुनबहरी कुष्ठ रोग के का जो भी लक्षण आ रहा है तो झाड़ फूक, ओझा गुनी, देसी नुस्खा के फेरे में न रहें, चूँकि ये साधारण सामान्य किसी भी दवा से आपका बीमारी ठीक नहीं होगा। यह एक गंभीर बीमारी है। लंबे अनुभव के कारण इस कुष्ठ रोग को हम ठीक कर पाते हैं। यदि किसी भी तरह का आपको सलाह की ज़रूरत है तो मेरा व्हाट्सएप नंबर है nine eight zero one seven five seven five three three, यानी नौ सौ अस्सी सत्रह सौ सत्तावन पाँच सौ तैंतीस पर आप राय ले सकते हैं। कुष्ठ रोग का प्रभाव यदि पड़ता है तो खांसी हमेशा कफ बना रहेगा, कफ जल्दी हमेशा निकलते रहता है, ठीक होने का नाम नहीं लेता है, बुखार भी रह सकता है। कई लोग, कई सारे लेप्रोसी कुष्ठ रोग के मरीज का सवाल है कि क्या सर इस लेप्रोसी में बुखार भी आ सकता है? बिल्कुल आपको बुखार आ सकता है, बुखार भी आपको साथ में रह सकता है, इसमें कोई आपको सोचने वाली बात नहीं है। एलर्जी भी रह सकता है, कई मरीजों को दाने दाने पूरा शरीर में होता है, खुजली भी करता है। लेप्रोसी के मरीज को कभी खुजली नहीं करता है। खुजली न, खुजली नहीं होने के कारण अन्य जितने भी चमड़े का बीमारी है उसे ये डिफरेंट हो जाता है। ये साबुन है, आप देख सकते हैं, इस पर से उस पर जो दिखाई दे इस टाइप का ही साबुन का इस्तेमाल आपको करनी चाहिए। बहुत सारे ब्रांड का साबुन मिल जाता है और ख़ास करके हमने पियर्स गांव देहात में थोड़ा महंगा ज़रूर है, लेकिन काम का चीज़ है, इसे लगानी चाहिए, आपको स्किन को नुकसान नहीं करता है। और चलमोगरा का तेल तुबरक ऑयल है, ये पचास एम एल का कीमत है, ढाई सौ रुपये पड़ता है। इससे तो अच्छा है कि मस्टर्ड ऑयल करू तेल नहाने से ठीक पहले इसका इस्तेमाल करें, हम तो उसी को बताते हैं।
तो आँख यदि ये आँख है आपका, हरा साग सब्जी आपको लेनी चाहिए, आँख की रोशनी को ठीक किया जा सके ये लेप्रोसी के कारण। और पपीते का, करिया पपाया का सेवन अनिवार्य है। आँख को हमेशा बच, आँख है तो पूरा जगत आपको दिखता है। ये बहुत बड़ा इसका रोशनी को ठीक करने के लिए हरा सब्जी आपको ज़रूर लेनी चाहिए। फल फ्रूट्स लीजिए, काजू किशमिश लीजिए। यदि एमडीटी के दवा से आप असंतुष्ट हैं, नहीं काम कर रहा है आप पर, तो ये होम्योपैथिक आप सलाह ले सकते हैं। और कई मरीज तो बोलते हैं कि होम्योपैथिक दवा के साथ साथ हमने आप जो हम सलाह देते हैं कि फल फ्रूट्स खाइए, काजू किशमिश डेट्स खाइए। ये बीमारी कुपोषण, माल न्यूट्रिशन के कारण, गरीबी के कारण ये बीमारी ज़्यादातर पकड़ता है, इसलिए फल फ्रूट्स को ज़रूर लीजिए। घर के मुखिया, घर के मुखिया, संसार में जितने भी मुखिया हैं, घर का मुखिया, पंचायत वाला नहीं, घर का, जिसे आप हेड कहते हैं, बड़े भाई कोई भी हो सकता है। मार्केट में जाएं तो पूरे परिवार के सदस्य के लिए कम से कम फल ज़रूर खरीद के लाएं। कोई ज़रूर नहीं है कि एक दो के जी आप खरीदें, एक दो फल लेकर थोड़ा थोड़ा बांट करके डेली देनी चाहिए, आदत लगानी चाहिए। खैनी बीड़ी तंबाकू जो खाते हैं, दारू पीते हैं, उसे तो बढ़िया ही है सब, तो आदत लगाइए अच्छा करने का। पूरे विश्व से लेप्रोसी को मिटाना है तो पहले तो शरीर को स्ट्रांग करिए, मजबूत रखिए, तो दवा ज़्यादा सुनेगा। दाल है, दूध है, दही है, ये सब शरीर को स्ट्रांग करता है। और देसी खाना इसको खूब मजबूत जितने बनाइएगा उतने आपको दवा ये कारगर रहेगा होम्योपैथिक। तो खान पान को अच्छा करें, स्ट्रांग करें, उसके बाद होम्योपैथिक दवा लें, आप एकदम बिल्कुल मजबूत हो जाएंगे। कई लोग तो शादी विवाह भी कर चुके हैं जिनकी बीमारी ठीक हो गई है, और यौन क्षमता लगातार घटते जाए, जीरो हो जाए, तो उसको भी ठीक किया जा सकता है। पेट का बीमारी यदि लेप्रोसी बढ़ते चला जाए तो भूख लगना भी आपका कम हो सकता है, भूख धीरे धीरे कम होने लगता है, सांस लेने में किसी किसी को दिक्कत आने लगता है। तो खान पान को स्ट्रांग करें और आँख का ज़रूरी देखभाल करें। चश्मा का भी प्रयोग करनी चाहिए, कहीं भी निकले आप तो चश्मे का आपको प्रयोग करनी चाहिए, क्योंकि चोट लगने के बाद आपको समझ में ही नहीं आएगा। आँख की रोशनी को बचाना भी बहुत ज़रूरी है। यदि बुखार है, इसके साथ कोई एलर्जी है, तब ज़रूर बताएं। किसी भी तरह सलाह आपको लेना है तो जो व्हाट्सएप नंबर बताए हैं, कई वीडियो में आपको मिल जाएगा। मेरा व्हाट्सएप नंबर हर लगभग हर वीडियो में रहता ही है।
तो ये सब आपको पैर से जब चप्पल पैर का सीधा नहीं पड़े और कई लोगों का कंपन कंपन भी देखने में आया है, चक्कर भी आते रहता है बहुत लोगों का, पेट का गैस्ट्रिक, पेट में खाना नहीं पचना भी लेप्रोसी वाले मरीज में देखा गया है, कई लोगों का बीपी भी देखा गया है, लेकिन दवा चलेगा तो बीपी भी होगा, शुगर सारे के सारे कंट्रोल हो जाते हैं। आज का वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में लिखिएगा, आपका बीमारी ज़रूर ठीक होगा। हमसे कोई भी सलाह की ज़रूरत है तो आप आप अपना नाम पता लिख करके और तब उसमें लिखिए कि आपको क्या चीज़ का जानकारी चाहिए। कई लोग अपना नाम पता नहीं देते हैं, पहले फर्स्ट नाम लिख दीजिए, अपना पता लिख दीजिए और जो जानकारी चाहिए वो व्हाट्सएप पर आकर लिखिए, आपका हर प्रश्न का जवाब दिया जाएगा। और ज़्यादा देखिएगा कि आपको तुरंत ही जवाब मिल जाता है, यदि समय नहीं रहता है तो थोड़ी देर के बाद में आपका जवाब दिया जाता है। निश्चित रूप से जवाब देने वाला ये यूट्यूब चैनल है, आपके हर प्रश्न का जवाब देता है, निश्चित रूप से दिया जाएगा। जितना कोशिश है कि आपको लाभ पहुंचे। कई लोग बोलते हैं कि कहीं दवा लिख दीजिए हम ले लेंगे वहाँ पर, अरे हमको थोड़े मालूम है कि वहाँ पर कौन दवा मिलता है नहीं मिलता है, कितने पावर में मिलता है, कौन सी कंपनी का मिलता है। अब जाएंगे तो आप पूछेंगे, दुकानदार पूछेंगे, कोई कहेगा कि बड़ा नहीं है, छोटा है, इस कंपनी का नहीं है, उस कंपनी का है, दूगो है एगो नहीं है। फिर पूछेंगे जाके, कभी दवा देते देते रहेंगे, कभी कहेंगे हाँ ही नहीं, मंगा कर देते हैं, दवा आपका गैप हो सकता है। तो इस तरह से थोड़ा असहज हम महसूस करते हैं, बहुत समय लग जाता है दूसरे के यहाँ दवा लिखने में। सीधे उससे है कि क्लिनिक से आप ले लीजिए, क्लिनिक से दवा ले लीजिए, वो आसान रहता है, उसी समय समझा देता है आदमी। जो कंपनी का दवा नहीं भी मिलता उसको उपलब्ध रहता है यहाँ, क्योंकि दवा का रेंज बहुत ज़्यादा होता है, हर बीमारी का सब जगह डॉक्टर उपलब्ध नहीं रहता है, हर बीमारी को डॉक्टर सब लोग इलाज नहीं करते हैं, जो इलाज करते हैं उस श्रेणी का दवा लेकर रखते हैं। तो ये जो आपका लेप्रोसी कुष्ठ रोग है, इंडिया के साथ साथ पूरे विदेश में भी इस चैनल का प्रशंसा किया जाता है। इसका सारा श्रेय लेप्रोसी कुष्ठ रोग को दिए जाता है और कुष्ठ रोग और फाइलेरिया दोनों मरीज जो हैं काफ़ी हमारा वीडियो पसंद करते हैं, हमारे दवा से उनको बेनिफिट भी होता है। उन लोगों के चाहने से, समर्थन करने से और आशीर्वाद के कारण ये चैनल दिन रात बढ़ते जा रहा है। उम्मीद करता हूँ कि फाइलेरिया हो या कुष्ठ रोग लेप्रोसी जरूर ठीक होगा। आज के खास वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।